हरे कृष्णा। तो सारे भक्तों का आज के Wednesday कार्यक्रम गीतामृत में स्वागत है। कुछ ही दिन पहले रविवार को हमने यहाँ पे Chhatrapati Shivaji Maharaj इनका जन्मदिन मनाया हमने, और श्रीमान शिक्षाश्रम प्रभु ने बहुत ही विशेष तरीके से जो योगदान रहा Chhatrapati Shivaji Maharaj का पूरे भारतवर्ष के लिए, पूरे समाज के लिए, पूरे विश्व के लिए भी एक आदर्श राजा किस प्रकार से होता है, <clears throat> तो उसका बहुत ही सुंदर विवेचन हमने सुना। क्योंकि हम देखते हैं वैदिक सभ्यता जो है वो राजर्षियों द्वारा प्रोटेक्ट की जाती है, सुरक्षा सुरक्षित की जाती है। अगर राजा ही चोर निकला तो प्रजा कौन सी ईमानदार निकलने वाली। लेकिन अगर राजा के अंदर ऋषि के गुण है उसको राजर्षि कहते हैं, तो वो राजा जो है सारे समाज का भला करता है, सारे प्रजा का भला करता है। और हमारे भागवत में उदाहरण आता है किस प्रकार से जब अम्बरीश महाराज राज्य किया करते थे, परीक्षित महाराज राज्य किया करते थे, पांडु राज्य किया करते थे, उस समय उन राजाओं को देखते देखते पूरी प्रजा जो होती थी उनको मुक्ति मिलती थी, सारे बंधनों से छूट के वो भगवत धाम जाया करते थे। तो इतना राजा का महत्व हमारे वैदिक सभ्यता में दिया गया है। खास करके जो राजा जिनमें ऋषियों का गुण जो होता है वो उन्होंने आत्मसात किया होता है, मतलब वो राजा भी है और एक महान ऋषि भी है। और इसी प्रकार के अगर हम हमारे करंट इतिहास में देखेंगे पाँच सौ हज़ार वर्ष में, तो एक उदाहरण सबके सामने आता है, वो है Chhatrapati Shivaji Maharaj. और संडे को हमारा एक इवनिंग में प्रोग्राम था, तो उसमें हमने यही टॉपिक लिया था, किस प्रकार से उन्होंने अपने आचरण से दिखाया कि हम कितने भी विपरीत परिस्थिति में क्यों न हो, कितने भी समस्याओं में क्यों न हो, कहीं ना कहीं आशा का किरण हमेशा होता है। और इसीलिए आ, उनका हमने हमने हम जानते हैं महाराष्ट्र में जो रहते हैं Chhatrapati Shivaji Maharaj जो है, उनका जीवन काल केवल पचास वर्ष का रहा। सोलह सौ तीस में आ, उनका जन्म हुआ और सोलह सौ अस्सी में आ, उन्होंने अपना ये शरीर छोड़ा। पूरा बंद कर दो क्या?
और जैसे हम जानते हैं श्रील प्रभुपाद जी जब इस्कॉन की स्थापना के लिए अमेरिका निकले, उनका उम्र सत्तर वर्ष हो चुका था, जेब में पैसा नहीं था, कोई कॉन्टैक्ट्स नहीं था, कोई सपोर्ट नहीं था, लेकिन प्रभुपाद को पूरी गारंटी थी कि मैं नहीं जा रहा हूँ, ये जो शास्त्र है श्रीमद् भागवत जो है वो जा रहा है और श्रीमद् भागवत जो है वो भगवान के धर्म की स्थापना करेगी। भगवान गीता में कहते हैं यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत, कि जब भी धर्म का ह्रास होता है भगवान अवतरित होते हैं, अपने भक्तों को भेजते, अपने प्रतिनिधियों को भेजते फिर से धर्म की स्थापना करने के लिए। और जब प्रभुपाद गए तो प्रभुपाद शास्त्र लेके गए, और जैसे श्रील प्रभुपाद जी ने Bhagavad Gita as it is the, Shrimad Bhagavat दिया, तो वहाँ के जो जीव थे जिनको भगवान के बारे में कोई जानकारी नहीं थी, वहाँ के लोग थे, वेस्टर्नर्स थे, केवल उन शास्त्रों के संपर्क में आके और प्रभुपाद के संपर्क में आके बहुत बड़े-बड़े शास्त्री बन गए। शास्त्री मतलब जो भगवान की इच्छाओं को जानते, भगवान के शास्त्रों को जानते हैं और अपने जीवन में उसको उतारने का पूरा प्रयास करते। तो जैसे हमारे भी इस्कॉन में डिग्री दी जाती है, पहली डिग्री होती है भक्ति शास्त्री। भक्ति शास्त्री मतलब भक्ति शास्त्र जो है उसका अध्ययन किया है और आपके जीवन में उतारने का प्रामाणिक प्रयास वो भक्त या साधक कर रहा है, इसके लिए उसको भक्ति शास्त्री कहते हैं। और हमारे भारत में भी पहले बड़े-बड़े शास्त्री हुआ करते थे। क्यों? क्योंकि वो शास्त्र को पढ़ते थे, सुनते थे, समझते थे और अपने जीवन में उतारते थे। तो शास्त्र हो गए, उनको पढ़ने वाले, सिखाने वाले, आचरण में लाने वाले शास्त्री हुए, लेकिन उनकी रक्षा के लिए शस्त्र की आवश्यकता होती है। जब तक वो शस्त्र नहीं होते तब तक शास्त्रों की रक्षा नहीं हो सकती। और इसीलिए भगवान ने देखा कि कलयुग इतना भयंकर है, सब जगह पे, अ, म्लेच्छों का या यवनों का राज्य है जो सनातन धर्म के विरुद्ध है। उस समय किसी न किसी को भेजना पड़ेगा जो ये काम करेगा, इस अधर्म को रोकेगा और फिर से धर्म की स्थापना करेगा। और उसी बीच Chhatrapati Shivaji Maharaj इनका जन्म हुआ शिवनेरी में। कई से कितने भक्त हैं, कितने लोग हैं जो शिवनेरी विजिट किए अपने जीवन में, शिवनेरी फोर्ट जो है पुणे में। तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि जो भी भारत में रहते कम से कम वो जाके शिवनेरी एक बार जा सकते हैं। अभी वो डेवलप भी कर रहे हैं वहाँ पे। इसके लिए भगवान श्री कृष्ण गीता में कहते हैं, आप सब लोग मेरे पीछे दोहराइए, तेषां सततयुक्तानां भजतां प्रीतिपूर्वकं ददामि बुद्धियोगं तं येन मामुपयान्ति ते।
ये दसवें अध्याय का दसवां श्लोक है, जो गीता का सार माना जाता है, उसमें से एक श्लोक है। भगवान बोल रहे कृष्ण गीता में, तेषाम सतत युक्ता नाम, जो सतत रूप से भजताम प्रीतिपूर्वकम, मेरा बहुत प्रामाणिकता से और प्रीतिपूर्वक भजन करते हैं, सेवा करते हैं, ददामी बुद्धि योगम तम। ददामी मतलब मैं देता हूँ, बुद्धि योगम, बुद्धि देता हूँ, ये न माम उपयांति ते। ऐसे जो है वो जो प्रामाणिक रूप से मेरी सेवा कर रहे हैं, वो मुझे प्राप्त हो, मेरे चरणों में आ जाए, उनको मेरी भक्ति, मेरी मुक्ति और मोक्ष प्राप्त हो, इसके लिए मैं उनको बुद्धि प्रदान करता हूँ। और ये भगवान कृष्ण ने कहा है, लेकिन उसके लिए शर्त रखी है, ते सतत युक्ता नाम, सतत रूप से भजताम प्रीतिपूर्वकम। अभी भजन का अर्थ कई बड़ा होता है। भजन मतलब केवल मृदंग करता लेके बजाना नहीं या भगवान का नाम गाना नहीं, वो भी प्रमुख अंग है भजन का। लेकिन भजन मतलब जो भी भगवान ने हमें रोल दिए प्ले करने के लिए, कोई यहाँ पे माता, कोई पिता, जो भक्त है, हम साधक है, शिष्य है, गुरु बंधु है, गुरु भगिनी, हमारे जो भी रोल है प्रीतिपूर्वकम कृष्ण की प्रसन्नता के लिए हमारे रोल्स को हम प्रामाणिक रूप से करते हैं, उसको कहते हैं भजताम प्रीतिपूर्वकम। ऐसे जो भक्त होते हैं, ऐसे जो धार्मिक लोग होते हैं, ददामी बुद्धि योगम तम, उनको मैं बुद्धि प्रदान करता हूं, वो मुझे प्राप्त हो। और ये जो श्लोक है वो Chhatrapati Shivaji Maharaj को बहुत ही अच्छे से सूट करता है। क्यों करता है? Chhatrapati Shivaji Maharaj का एक बहुत फेमस स्टेटमेंट था, स्लोगन था, कोई बता पाएगा मराठी में? हाँ, हमारे योगेश प्रभु ने कहा है, हे हिंदवी स्वराज्य व्हावे ही तो श्रींची इच्छा है। आप देखोगे शिवाजी महाराज ने कभी नहीं कहा कि ये मेरा राज्य है, मुझे राजा बनना है। उन्होंने कहा कि ये श्रींची इच्छा है। श्री मतलब कौन? भगवान राम, भगवान कृष्ण। क्योंकि धर्म का जो जिसको विड़ा उठाया है, धर्म की स्थापना का जो विड़ा उठाया है, वो केवल भगवान श्री कृष्ण ने उठाया। वो कहते हैं मैं हर युग में अवतार लेता हूं उसकी रक्षा करने के लिए। तो ये स्वराज्य हो, ये तो भगवान की इच्छा थी, इसके लिए उनके पूरे जीवन में ये थीम हमेशा रही। कभी किसी को अगर पत्र लिखा है, उन्होंने किसी से वार्तालाप किया है, हे राज्य भावे ही तो श्रींची इच्छा। भगवान की इच्छा पूरी करने के लिए उन्होंने अपने आप को समर्पित कर दिया, अपने पूरे परिवार को लगा दिया, सब कुछ दाव पे लगा दिया। और इसीलिए आज करीब करीब 400 साल के बाद, साढ़े चार सौ साल के बाद हम यहाँ पे बैठ रहे हैं और उनके बारे में चर्चा कर रहे हैं, उससे हम इंस्पायर हो रहे हैं, हमें स्फूर्ति मिल रही है और अपने जीवन को परिवर्तन करने का प्रयास कर रहे हैं। केवल 50 वर्ष के आयु में पूरे सनातन धर्म का जो इतिहास है इन्होंने बदल दिया उसको। उसमें से एक्टिव ईयर्स उनके 15 साल तक तो उन्होंने युद्ध नहीं लड़े, 16वें साल पे पहला युद्ध लड़ा उन्होंने, एट the age of 16। यहाँ पे जब बच्चे 16-16 साल के होते हैं कि उनके माँ को बोलना पड़ता है कि सुबह उठ के जल्दी नहाओ, केवल पिज्जा बर्गर ऑर्डर मत करो, घर का भी खाना खाओ। ये बोलना पड़ता है हमारे सोलह साल के बच्चों को। ज्यादा मोबाइल में मत चिपको, पढ़ाई करो। पहला युद्ध उन्होंने एट द एज ऑफ सिक्सटीन लड़ा मूसे खान से। आदिल शाह ने भेजा था, दो हजार सेना भेजी थी उसने। अगर यहाँ पे कोई सोलह साल का बच्चा उसको मारने के लिए अगर दस लोग आ जाए ना, तो सबसे पहले भाग जाएगा। कैन we imagine, मतलब क्या लाइफ रहा है इनका। क्यों? क्योंकि उद्देश्य एक था, जैसे उनको समझ में आना शुरू हुआ, एक ही इच्छा थी, हे राज्य व्हावे ही तो श्रींची इच्छा। और इतना बड़ा उन्होंने एक पूरे क्रांति उन्होंने लाई हमारे भारत में, सनातन धर्म में। और उनसे कई सारी गलतियां भी, वैसे नहीं कि मनुष्य है जो भी जन्म लेता है वो गलतियां करते हैं, लेकिन गलतियों के बाद वो किस प्रकार से अपने जीवन को बदलते हैं ये उसकी परीक्षा होती है। क्या वो स्वीकार करते हैं उसको, क्या वो अपने जीवन में परिवर्तन लाने का प्रयास करते हैं, उससे हमें सीखने मिलती है। इसलिए शिवाजी महाराज के जीवन में जो सबसे बड़ी, अगर हम उसको गलती कहें, वो थी आगरा की भेंट। अकबराबाद उसका उस समय का नाम था। ये मुगल कैपिटल था, सबसे पहला वाला कैपिटल था, बाद में दिल्ली हुआ था। और सबसे बड़ा ऐश्वर्य शक्ति जो थी वो आगरा में थी। हालांकि शिवाजी महाराज जो थे वो युद्ध में हारे हुए थे। मिर्जा राजा जयसिंह को जो भेजा गया था उसमें वो हार चुके थे। उनके पूरे प्रॉपर्टी में से उनको लगभग सेवेंटी परसेंट से भी ज़्यादा उनको देना पड़ा औरंगजेब को। जैसे हमने रविवार को सुना, प्रभु जी बता रहे थे, सफेद पोश, सफेद दाढ़ी पोश आतंकवादी, जालिम आतंकवादी। औरंगजेब का वर्णन वो कर रहे हैं कि इतना जुल्मी, इतना अन्याय, मतलब औरंगजेब ऐसा था कि उसने अपने अपने आप को तख्त पे बिठाने के लिए, सिंहासन पे बिठाने के लिए अपने ही परिवार के और रिलेटिव्स के छत्तीस लोगों का कत्ल कर दिया था। और उसमें उसका खुद का बेटा भी था, सबसे बड़ा जो बेटा था मोहम्मद सुल्तान, उसको भी उसने आंखें फोड़ के आठ साल जेल में, दस साल जेल में रख के मरवा दिया था उसने। अपने बेटे को भी नहीं छोड़ा उसने। बाप, भाई, भाइयों के बेटे वो तो दूर की बात है, इतने हद तक कि उसकी जो बहन थी उसको भी उसने जेल में बंदी बना के और अपने लड़की ज़ेबुन्निसा को भी जेल में रख के मरवा दिया उसने। बीस पच्चीस साल वो तो जेल में रही, उधर ही उसका खात्मा हुआ। मतलब इतना जुल्मी, इतना जालिम कौन हो सकता है। और उससे हारने के बाद अपना सेवेंटी परसेंट से भी ज्यादा प्रॉपर्टी वो हार गए हैं। पैंतीस में से तेईस किले उनको देने पड़े औरंगजेब को, और एक शर्त पे कि उसको औरंगजेब को मिलना पड़ेगा आगरा में जाके। और उस समय के जो पत्र है उसमें ये उल्लेख आता है, मिर्जा राजा जयसिंह जो जयपुर के राजा, अभी का जयपुर स्टेट है उसके राजा थे, वो लिखते हैं कि मैंने हजार कोशिश किए करने के बाद शिवाजी महाराज को पटाया है कि वो औरंगजेब के सामने, आपके सामने बादशाह जाए, आपका मुजरा करे।
Shivaji Maharaj, he was born to become a king. वो पैदा ही हुए थे राजा बनने के लिए, किसी के सामने झुकने के लिए नहीं। लेकिन यहाँ पे उनको झुकना पड़ा था और बहुत मतलब मार मूट के उनको जाना पड़ा आगरा। अभी आगरा का जो डिस्टेंस है आज के हिसाब से पूना से अगर हम पकड़े तो हजार किलोमीटर से भी ज्यादा आता है। और औरंगजेब को ऐसे आदमी को मिलने के लिए जाना है जो सबसे बड़ा बेवफा, बेईमान, मक्कार और कि जितना भी आप गाली लगा सकते हो सुना सकते हो। क्यों? क्योंकि उसने अपने भाइयों को कैसे फंसाया था। उसका छोटा भाई था मुराद बख्श, उसको कहा कि मुझे तो मक्का में जाके फकीर बनना है, मुझे राजा बीजा नहीं बनना है। तो ये जो हमारा बड़ा भाई है दारा, वो बहुत जुल्मी और काफिर हो रहा है, उसको मरवाने के लिए हम साथ में आते हैं, तुम बाद में बादशाह बन जाना, मैं तो मक्का जाके अपना भजन पूजन करूंगा। और उसने कुरान के ऊपर हाथ रख के शपथ ली कि मैं शपथ लेता हूं। अभी हमारे हिंदू धर्म में भी आप देखो, पहले के जमाने में कोर्ट में गवाही देते वक्त गीता के ऊपर हाथ रखते थे, जो भी बोलेंगे सच कहेंगे, सच के अलावा कुछ नहीं कहेंगे। अभी वो भी बंद कर दिया। हम 500 साल पहले की बात कर रहे हैं, उस समय बहुत धार्मिक तथाकथित हुआ करते थे, रिलीजियसली ब्लाइंड हुआ करते थे। उसने अपने भाई को शपथ दी कुरान की, और बाद में उसको दारू पिला, क्योंकि वो बहुत बड़ा शराबी था, बेवड़ा था वो, तो दारू पिला पिला के पिला पिला के उसको अरेस्ट कर दिया जीतने के बाद, और बाद में उसके ऊपर मुकदमा चलाया शरिया कानून से, क्योंकि दारू पीना हराम है, इसके लिए उसको जेल में डाल के उधर मरवा दिया उसको, ग्वालियर के किले में मरवा दिया उसको। ऐसे औरंगजेब को मिलने के लिए Chhatrapati Shivaji Maharaj जा रहे और हारने के बाद, और ऐसा नहीं कि एक पहली लड़ाई लड़ी है, उसके पहले उन्होंने सूरत को लूटा है। सूरत जो था आज भी बहुत फेमस है बिजनेस पोर्ट के लिए, पोर्ट सिटी है वो सूरत। उस समय तो सबसे बड़ा मेट्रोपोली था वो, करीब करीब 2 लाख लोग सूरत में रहते थे और सब बिजनेस क्लास लोग। और बताया जाता था कि सूरत का जो ईयरली टोल था, जो इनकम आता था सिर्फ टोल का, वो टोल का इनकम था 12 लाख रुपीज। 500 साल पहले, 400 साल पहले 12.5 लाख रुपया उसका टोल आता था। और वो पूरा औरंगजेब ने अपने बहन को गिफ्ट में दिया था कि जो भी खर्चा पानी निकलेगा वो तुम्हारे पर्सनल पॉकेट मनी के लिए, जहानारा बेगम उसका नाम था, उसके लिए था। शिवाजी महाराज ने वहां पे जाके 3 दिन इतना लूटा, इतना लूटा उसको कि एक भी घर छोड़ा नहीं। जो पैसे वाले लोग थे एक भी घर छोड़ा नहीं उन्होंने, गरीबों को सबको छोड़ दिया, लेकिन जो भी बड़े-बड़े नाम थे सबके घर पे उन्होंने, अ, आक्रमण करके पैसे जमा किए। और दूसरा उन्होंने किया था, औरंगजेब का जो प्रिय मामूजान था शाइस्ते खान, उसको घर में घुस के उसकी उंगलियां तोड़ी थी। वे किसी के घर के व्यक्ति, मतलब पर्सनल, शाइस्ते खान जो था वो औरंगजेब का सबसे क्लोज रिलेटिव था, क्योंकि औरंगजेब की जो मां थी मुमताज महल, वो शाइस्ते खान की सगी बहन थी।
और ये मामू जान जो था ये औरंगजेब का राइट हैंड था। एक लाख फोर्स देके भेजा था। तीन साल रहा वो महाराष्ट्र में शाइस्ते खान। एक लाख फोर्स के साथ इतने सारे घोड़े हाथी उनको इतना खर्चा किया और मिला क्या, मामू जान की तीन उंगली टूट गई। मतलब इससे बड़ा अपमान क्या हो सकता है। और ये जो तीन उंगली टूटी शाइस्ते खान की, ये न्यूज जो थी वो पूरा अफगानिस्तान, आज का पाकिस्तान, पूरा उत्तर हिंदुस्तान, दक्षिण हिंदुस्तान, बांग्लादेश, म्यांमार, सब जगह पे फैली थी। और इतने बड़े कांड करने के बाद शिवाजी महाराज जो थे वो औरंगजेब को मिलने के लिए आगरा जा रहे थे। तो ये मैं थोड़ा पार्श्वभूमि क्यों बताया कि ये जो थी इसको बोलते हैं क्लैश ऑफ टाइटन्स। और औरंगजेब तो सातवें आसमान पे था कि, और औरंगजेब जो था वो Chhatrapati Shivaji Maharaj को कभी शिवाजी नहीं बोलता था, वो शिवा बोलता था या कभी-कभी चूहा बोलता था, कि शिवा और चूहा साथ होता था, जंगली चूहा, पहाड़ी चूहा बोलता था। इतना वो घिन करता था, वो इतना ईगो हाई था उसका। तो औरंगजेब जो था वो दिल्ली में रहता था, लेकिन जब उसका बाप मर गया शाहजहां, आठ साल जब आगरा के किले में उसको बंद करके रखा था, खाना पीना बंद कर दिया था, उसको कोई, कोई उसको कंफर्ट नहीं था, जल्दी मरे बाप, इसका पूरा प्रयास चल रहा था। उसके बाद भी शाहजहां आठ साल के बाद मरा और उसके मरने के एक महीने बाद औरंगजेब दिल्ली से आगरा आया फिफ्टीन फरवरी को, मतलब यही महीने सिक्सटीन सिक्सटी सिक्स में, और अक्टूबर एट तक वो वहां पे रुका। तो ये जो पूरा डॉक्यूमेंट्स जो है ये उस समय के जो मुगल कोर्ट्स का डेली रिकॉर्ड हुआ करता था और जो भी लेटर्स भेजे जाते थे वो पूरे डॉक्यूमेंटेड है, तो उसके साथ ये पूरी इंफॉर्मेशन है। तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि कोई कितने भी बड़े मुश्किल में क्यों ना हो, अगर वो भगवान की इच्छा को पूर्ण कर रहा है, तेषाम सततयुक्तानाम भजताम प्रीतिपूर्वकम। Chhatrapati Shivaji Maharaj ने कभी भी अपने जीवन में खुद को बड़ा नहीं किया, उन्होंने स्वराज को बड़ा किया। हिंदवी स्वराज है जहां पे धर्म की रक्षा होती है, धर्म का पालन होता है, उसके लिए वो लड़ते गए और उसके लिए उन्होंने सारी रिस्क ली। और औरंगजेब जैसा जो सबसे खतरनाक शत्रु था पूरे वर्ल्ड में उस समय, one of the richest empire था, वो था मुगल एम्पायर। सबसे ज्यादा आर्मी जो थी वो मुगल एम्पायर की थी और उस मुगल एम्पायर के साथ Chhatrapati Shivaji Maharaj केवल एक मुट्ठी भर लोगों के साथ लड़ रहे थे। ये आउट ऑफ इमेजिनेशन है ये। तो जब Chhatrapati Shivaji Maharaj निकले, so Shivaji Maharaj accompanied by his nine year old son Sambhaji, a few trustworthy officer and select escort left for Agra on fifth March. पांच मार्च सोलह सौ छियासठ में Chhatrapati Shivaji Maharaj अपने लड़के संभाजी महाराज जो नौ साल के थे उनको लेके केवल ढाई सौ फुट सोल्जर ढाई सौ जो थे वो लड़वैये सैनिक, सौ लोग जो थे वो सारा सामान ढोने वाले, कपड़े धोने वाले, बर्तन धोने वाले, पानी लाने वाले, वो सौ लोग, और ट्रस्टेड ऑफिसर सात आठ जो उनके दस लोग जो खास ऑफिसर्स थे, ऐसे करीब करीब साढ़े तीन सौ, चार सौ लोगों के साथ, पाँच सौ लोगों के साथ ये निकले। और जब निकले तो उस समय अपॉइंटमेंट दिया था, औरंगजेब ने अपॉइंटमेंट दिया था कि Chhatrapati Shivaji Maharaj को ट्वेल्थ मई को हाजिर करना है। क्यों ट्वेल्थ मई को हाजिर करना है? औरंगजेब का उस दिन पचासवां बर्थडे था, फिफ्टियथ बर्थडे ऑफ औरंगजेब। और उसका बर्थडे था तो बताया जाता है क्योंकि वो दिल्ली से शिफ्ट हुआ था तो 2000 बड़े-बड़े छकड़ों में, बैलगाड़ियों में सामान ट्रांसपोर्ट हुआ था उस दिन डेकोरेशन का। आप देखते हैं ना हमारे मंदिर का भी जब उत्सव होता है तो डेकोरेशन होता है, फूल लगते हैं। 2000 छकड़ों में, बड़े-बड़े छकड़े जो बैलगाड़ियां होती है उसमें भर के सामान आया था केवल डेकोरेशन के लिए, और सब रॉयल सामान, सो हीरे चांदी सोने से भरा हुआ, और डेकोरेट करने के लिए जो अपना रेशम कपड़ा होता है उनसे डेकोरेट करने के लिए। क्यों? क्योंकि फिफ्टियथ बर्थडे वो स्पेशल था ना, फिफ्टियथ बर्थडे। और उसी दिन Chhatrapati Shivaji Maharaj जो थे उनको ये अपॉइंटमेंट मिला था कि उनको हाजिर होना है और औरंगजेब को एक गुलाम बन के मुजरा करना है। मुजरा मतलब कौन सा मुजरा? वो वाला मुजरा नहीं जो राजा लोगों को मुजरा किया जाता था, वो मुजरा करना है। और बराबर 11 मई को Chhatrapati Shivaji Maharaj आगरा पहुंचे, और आगरा पहुंचने के बाद उनकी अरेंजमेंट की थी मुलुक चंद की सराई। सराई मतलब धर्मशाला। तो उस समय मुलुक चंद करके एक बड़ा सेठ था, उसने वो धर्मशाला बनाई थी। तो शिवाजी महाराज को मिर्जा राजा जयसिंह ने प्रॉमिस दिया था कि अगर आप औरंगजेब से मिलोगे, बादशाह खुश होके तुम्हें दक्षिण का सूबेदार बना देंगे, दक्खन का सूबेदार बना देंगे। तो शिवाजी महाराज ने सोचा कि अगर मैं दक्खन का सूबेदार मुगलों की ओर से बनूंगा तो बीजापुर को भी जीतूंगा, आदिलशाही जीतूंगा, निजामशाही जीतूंगा, और बाद में जब समय आएगा तो फिर औरंगजेब के साथ फिर से पंगा शुरू करूंगा। तो इस विजन के साथ वो गए थे। लेकिन जब देखा कि उनको धर्मशाला में रुकाया गया है, Chhatrapati Shivaji Maharaj समझ गए कि यहाँ पे कोई अच्छा सिम्टम कुछ नहीं, यहाँ का ऋतु जो है वो बहुत खराब है। उन्होंने उसको सहन किया। और देखो मई के महीने में नॉर्थ में बहुत हीट होती है, बहुत लू चलते। और ट्वेल्थ मई को राम सिंह जो मिर्जा राजा जयसिंह के लड़के थे, उनको ये सेवा दी गई थी, अपॉइंट किया गया था कि आपको Chhatrapati Shivaji Maharaj को हाजिर करना है बादशाह के सामने। तो आप देखोगे यही वो किला था जहां पे Chhatrapati Shivaji Maharaj और औरंगजेब जो थी उनकी मुलाकात होनी थी। और क्योंकि फिफ्टियथ बर्थडे था तो बहुत बड़ा तामझाम था, बहुत बड़ा वहाँ पे फेस्टिवल चल रहा था। Chhatrapati Shivaji Maharaj अपने पूरे 300 के बटालियन के साथ, उनके नौ हाथी, छह हाथी थे, ऊंट थे, पालकी हाथी उसके साथ निकले थे। और मैनेजमेंट इतना भंगार था, देखो इतना बड़ा एम्पायर था लेकिन मैनेजमेंट के नाम पे एकदम भंगार था। कौन से रूट से शिवाजी महाराष्ट्र जाना है वो किसी को पता नहीं था। Chhatrapati Shivaji Maharaj जो रूट से गए तो राम सिंह ने कहा कि गलत रूट लिया है, आपको यू टर्न मार के फिर से यहाँ से आना है। और शिवाजी महाराज खुद इतने पक्के मैनेजर रहे, इतने खास एडमिनिस्ट्रेटर रहे कि हर एक चीज पूरा प्लान करके बहुत सिस्टम के साथ चलता था। यहाँ पे देखा कि इतना बड़ा ये कैपिटल है, एक सिंपल गेस्ट रिसीव नहीं कर पा रहे बादशाह यहाँ पे, और इसके लिए लेट हो गया। तो जो Chhatrapati Shivaji Maharaj का बादशाह को मिलना तय था वो था दीवानी आम आगरा फोर्ट में। तो ये जो फोटो है वही फोटो है जहां पे Chhatrapati Shivaji Maharaj को मिलना था, हाजिर होना था बादशाह के सामने, औरंगजेब बादशाह। लेकिन क्योंकि लेट हो गया तो ये आम दरबार खत्म हो गया था और अभी कुछ सिलेक्टेड खास जो लोग थे उनके साथ बादशाह जो था वो दीवाने खास में चला गया था। ये उसके इंटीरियर पार्ट था कि केवल ये सिलेक्ट इन, इन, इनर सर्कल के लिए यहाँ पे मीटिंग था, उसको गुसल खाना भी कहते हैं। और लेट हो गया इसके लिए Chhatrapati Shivaji Maharaj को मिर्जा राजा जयसिंह जो थे वो दीवाने खास में लेके गए। तो दीवाने खास में जब गए वहां पे, तो क्योंकि बादशाह का बर्थडे था तो Chhatrapati Shivaji Maharaj को बोला गया कि शिवाजी आपका गुलाम, आपका नौकर अभी यहाँ पे पधारा है, जो ललकारी देते जो भी गेस्ट आते हैं उनके लिए। तो शिवाजी महाराज दिल पे पत्थर रख के अपने बेटे संभाजी को लेके औरंगजेब के सामने गए, उसको मुजरा किया, उसको पांच हजार रुपए और चार हजार, चार हजार गोल्ड कॉइन्स गिफ्ट में दिए, बर्थडे गिफ्ट जो होता है। संभाजी महाराज ने उसका हाफ फिफ्टी परसेंट दिया और फिर से मुजरा करके उनको लाइन में खड़ा किया। और कौन से लाइन में खड़ा कहा किया? जसवंत सिंह राठौड़ जो थे उनके पीछे खड़ा कर दिया उनको। और सबको बीड़ा पान देने की पद्धति, सबको पान दिया गया जो भी वहां पे थे। और उसके बाद में जो स्पेशल लोग थे उनको रोब्स ऑफ ऑनर दिया करते थे, एक स्पेशल खिल्लत बोलते हैं उसको, एक बड़ा जो जैकेट होता है वो दिया करते थे बादशाह की ओर से गिफ्ट में। तो वो जाफर खान वजीर जो था उसको दिया गया। उसके बाद में जो जितने भी शहजादे थे औरंगजेब के लड़के थे उनको दिया गया। और बाद में ये जो जसवंत सिंह राठौड़ थे उनको दिया गया और काम शुरू हुआ। औरंगजेब ने ना welcome किया ना शिवाजी महाराज की ओर देखा, और ऐसा दिखा है कि ये मेरे लिए कुछ है नहीं। कैन you imagine, अगर आप किसी के बर्थडे को जाते हैं, आपको बुलाया जाता है कि आप आओ मेरे बर्थडे पे, और आप जाते घर में और वो आपको देख के अनदेखा कर दे। और शिवाजी महाराज तो रहे शेर, और जानबूझ के औरंगजेब भी उनके साथ डील कर रहा था कि तुम मेरे सामने कचरा हो। और पूरा दरबार भरा हुआ है, सब बड़े बड़े मनसबदार, सब बड़े बड़े सरदार वहां पे खड़े हैं। और ये सब ट्रीटमेंट देखने के बाद Chhatrapati Shivaji Maharaj जो थे उनके आंख गुस्से से लाल हो गए और उनके हाथ और शरीर कांपने, जब गुस्सा होता है व्यक्ति तो कांपने लगता है ना, ही बिकेम सो एंग्री। तो औरंगजेब ने देखा कि ये शिवाजी महाराज वो स्टेबल नहीं, सब लोग खड़े रहते, बादशाह के सामने ये अदब हुआ करती थी पहले मुगल सल्तनत में कि सब लोग खड़े रहेंगे, केवल ये बादशाह बैठा रहेगा बड़े सिंहासन पे ऊपर, और कोई भी ऊपर मुंडी करके नहीं देखेगा बादशाह की ओर। सब लोग मुंह झुका के, आंखें झुका के, अपने हाथ के सामने रुमाल रख के जो भी बोलना है वो वजीर को बोलेगा, और वजीर जाके बादशाह को बोलेंगे कि इनका ऐसा ऐसा कहना है, आपका क्या कहना है। कोई जोर से नहीं बोलेगा, कोई अपनी लाइन नहीं छोड़ेगा और कोई नीचे बैठेगा नहीं। पीठ दिखाना और जोर से बोलना ये unheard in the Mughal history था। ये एटिकेट था, जैसे हम मंदिर में पालन करते हैं ना कि जोर से चिल्लाना नहीं, जोर से बोलना नहीं, पीठ दिखाना नहीं भगवान को, और, अ, भगवान की जब आरती चले तो खड़े होते हैं हम। तो ये सारे जो भगवान के नियम है ये बादशाह लोग लगाते थे। ये सोचो मतलब हमने किनको बादशाह बना के रखा था भारत में। और अभी भी औरंगजेब मार्ग, अकबर मार्ग, ये हुमायूं मार्ग, ये अभी भी दिल्ली में है। और जब ये देखा तो शिवाजी महाराज गुस्से से तिलमिला गए। तो औरंगजेब ने देखा गुस्सा आ रहा है तो उसको मजा आ रहा था, क्योंकि उसके लिए तो अपमान किया था उसने। तो उसने राम सिंह से कहा कि राम सिंह क्या प्रॉब्लम है, उनको क्यों गुस्सा हो रहे वो। तो शिवाजी महाराज जब सुना तो गुस्से से वो राम सिंह को बोले कि राम सिंह, तुम्हें अगर मुझे यहां पे बुलाना ही था, तुम्हें पता है, तुम्हारे बाप को पता है मैं कौन हूं, और तुम्हारा जो बादशाह बैठा है उसको भी पता है मैं क्या चीज हूं। अगर इतना ही अपमान करना था मेरा तो मुझे यहां पे बुलाया है क्यों? न मुझे बादशाह का बंदा बनना है, ना मुझे गुलाम बनना है, मैं जा रहा हूं। और ऐसे बोल के वो निकलने लगे। तो राम सिंह पीछे पीछे भागा, हाथ पकड़ा, शिवाजी महाराज ने वो हाथ झटक दिया और सबसे पीछे वाले कॉर्नर पे नीचे जाके बैठ गए। अब ये पूरे मुगल सल्तनत में, पूरे हिस्ट्री में आज तक किसी ने ऐसी हिम्मत नहीं की थी। भले वो शहजादा हो, बड़ा मनसबदार हो, कोई भी हो, मुगल दरबार में ये नहीं था। और जब राम सिंह ने, तो ये पल्सर रॉन्ग पार्किंग की है 9895 और दूसरी है 3567। तो आप सबसे अनुरोध है जिनका भी ये टू व्हीकल्स है 9895 पल्सर और 3567, उसको आप सही पार्किंग के लिए लगा दो।
तो जब ये उत्तर राम सिंह को मिला कि तुम्हारे बाप को पता है मैं कौन हूँ, तुम्हें पता मैं कौन हूँ, तुम्हारे बादशाह को पता है मैं क्या चीज हूँ, और फिर भी तुमने मुझे यहाँ पे खड़ा रखा, तो राम सिंह का तो पूरा मतलब ये सौ लोग इतने बड़े बड़े गुलाम थे बादशाह के कि राम सिंह जो है, जैसे मैं कह रहा था कि ये कछवा वंश के राजपूत थे। कछवा वंश मतलब जो कुश, भगवान रामचंद्र के जो लड़के कुश, उनके वंश में आने वाले राजपूत थे, बड़े बड़े राजा थे। लेकिन मुगलों के सामने ये लोग इतने गुलाम बन गए थे कि ये बड़े बड़े राजाओं को औरंगजेब जब होता था तो साल में उनको सिक्योरिटी का ड्यूटी लगता था। जैसे हमारे यहाँ पे सिक्योरिटी लगती है ना मंदिर के बाहर, ये बड़े बड़े राजा लोग औरंगजेब की सिक्योरिटी क्या करते थे। और जब राम सिंह ने ये सुना कि ये क्या बोल रहे, तो बादशाह को जाके क्या बोलूं मैं, क्या बोले शिवाजी, तो वो डर गया वो और कुछ बोल नहीं पाया। और Chhatrapati Shivaji Maharaj गुस्से से बोले, आई कास्ट ऑफ योर मनसब, मैं तुम्हारी मनसबदारी छोड़ता हूं, अगर आपको मुझे वहां पे खड़ा ही करना था तो सही जगह पे खड़ा किया करना चाहिए था, ये जसवंत सिंह राठौड़ के पीछे क्यों खड़ा किया? ऐसा क्यों बोले Chhatrapati Shivaji Maharaj कि जसवंत सिंह राठौड़ जो थे वो बहुत बड़े राजपूत थे, बहुत बड़े परिवार से थे, लेकिन सारे बादशाहों के पक्के गुलाम थे। उन्होंने बोला बैठ तो बैठ, उठ तो उठ, तू पागल है तो मैं पागल हूं। अभी शिवाजी महाराज जो इतने हाई कैरेक्टर के थे, इतना वो स्वतंत्रता के लिए झगड़ा कर रहे थे, उनको ये सबसे बड़ा अपमान था कि ये आदमी के पीछे आप मुझे खड़ा कर रहे हो, तो वो उनको सहन नहीं हुआ और उस गुस्से में वो तिलमिला गए। तो हम देखते हैं आगरा से एस्केप जो है, द ग्रेटेस्ट एस्केप पूरे हिस्ट्री में अभी तक की अगर आप वर्ल्ड हिस्ट्री पढ़ोगे तो इससे बड़ा एस्केप किसी का नहीं हुआ है। जेल ब्रेक कहेंगे ना जिसको हम, हम जब इस्कॉन में आते हैं तो हमें भी बताया जाता है कि हम सब लोग इस भौतिक जगत में बंदी है, हमें बद्ध जीव कहते हैं कि हम बद्ध है, और हमें भी एस्केप करना है ना, हमें भी मोक्ष की ओर जाना है, मुक्ति और भक्ति भगवान की ओर जाना है। इसके लिए गीता सुनाते हैं भगवान, हमें भी एस्केप गेट चाहिए, एग्जिट रूट चाहिए। लेकिन हम सबके जीवन में भी औरंगजेब है, वो है हमारे अंदर का अज्ञान और अहंकार, और उसके द्वारा निर्माण हुए छह शत्रु, षड रिपु, काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, मत्सर। जो एग्जैक्ट सिचुएशन यहाँ पे शिवाजी महाराज के साथ हुई वही हमारे सबके साथ है। हम जो है वो औरंगजेब, ये जो अज्ञान है हमारे अंदर, ये जो ईगो है, फॉल्स ईगो है, अधर्म है, उसके चंगुल में हम सब फंसे हुए। हमारा सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या है कि हमें पता ही नहीं कि ये औरंगजेब हमारा शत्रु है। जैसे ये राजपूत राजा थे, उनको पता ही नहीं था कि ये शत्रु है हमारा। उसी औरंगजेब ने केशवदेव मंदिर तोड़ा, उसी औरंगजेब ने काशी का विश्वनाथ मंदिर तोड़ा, उसी औरंगजेब ने गोविंददेव मंदिर तोड़ा, उसी औरंगजेब ने प्रयाग के मंदिर तोड़े, और ये सब लोग उसकी चाकरी कर रहे थे।
और जब इस प्रकार से Chhatrapati Shivaji Maharaj जो थे उन्होंने, अ, इस बात कही और हाथ को झटका देके पीठ दिखाते हुए ताड़ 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 करके पूरे दरबार के साथ निकल गए, पीठ दिखा के। सब लोग हक्का बक्का, पूरा जो दरबार था खास लोगों का, जो सिलेक्टेड फ्यू हंड्रेड्स में रहेंगे, वो सब शौक में, हम क्या देख रहे हैं। मतलब ये कैसे हुआ पता है आपको कि पाकिस्तान जो है वो वर्ल्ड की फर्स्ट इकोनॉमी बन गई। अगर मैं कहूं आपको, अगर भारत में ये न्यूज आ जाए कि Pakistan has become first trillion dollar economy in the world, तो हम हाँ, शौक लगे क्या वो भिखारी, उनको आटा चावल नहीं मिल रहा है उनको। ये सब लोग उस प्रकार से देखने लगे और ये, ये आके ऐसा करता है दरबार, अभी तक ऐसा कभी हुआ नहीं। और इस प्रकार से जब वो दरबार के पीछे जाके बैठ गए, उस समय वो आखिरी स्टेटमेंट था ये राम सिंह को बोले, the day of my death has arrived, मेरे मृत्यु का दिन आ गया है, एक तो तुम मुझे मार दो, नहीं तो मैं अपने आप को मार दूंगा। मेरा अगर आपको लेके जाना है तो मेरा सर काट के बादशाह के सामने लेके जाओ, लेकिन मैं फिर कभी भी तुम्हारे बादशाह के सामने खड़ा नहीं रहूंगा। कैन यू इमेजिन, पूरे बादशाह को ये बोल दिया उन्होंने, मैं जिंदगी में अगर लेके जाना है मेरा सर काट के लेके जाओ, मैं, मैं तुम्हारे बादशाह के सामने खड़ा नहीं रहूंगा। अभी राम सिंह की क्या हिम्मत, वो जाके बादशाह को ये बोले कि ये बोल रही है, और ये जोर जोर से बोल रहे थे, ऐसे नहीं कान में खुसफुस बोल रहे थे। अभी हमारे इधर क्या प्रॉब्लम है, जब किसी का झगड़ा होता है ना, सामने बोलने की हिम्मत नहीं होती तो कान में करते रहते हो। इन्होंने धड़ल्ले से सारे पूरे दरबार के सामने राम सिंह को सुना दिया, सर काट के लेके जाओ, तुम्हारे बादशाह के सामने मैं नहीं आऊंगा। तो जब बादशाह ने सुना कि गड़बड़ हो रहा है, ये आ नहीं रहे और राम सिंह बेचारे हेल्पलेस हो गया है, तो बादशाह ने अपने तीन खास सरदारों को भेजा, मुल्तफत खान, अकील खान और Mukhlis Khan, to go console Shivaji, give him a robe of honour and bring him. तीन खानों को भेजा, तो खान लोग पहले से थे, तो ये तीन खानों को भेजा और कहा कि उनको शांत करो और लेके आओ, मैं उनको खिल्लत दूंगा, मैं उनको मेरी कृपा दूंगा। ये उसका भाव था, मैं Chhatrapati Shivaji Maharaj को मेरी कृपा दूंगा। और ये जब तीन गए तो उन्होंने बहुत प्रयास किया। शिवाजी महाराज कहे, I shall not take the robe of honour, the emperor purposely made me stand below Jaswant Singh. I am such a man and yet I was deliberately kept standing. I decline the emperor's mansab. I will not be his servant. Kill me if you like, imprison me if you want, but I will not wear the robe of honor.
अगर मुझे मारना है तो मार डालो, मुझे जेल में डालना है तो जेल में डाल दो, लेकिन मैं बादशाह की चाकरी नहीं करूँगा, मैं मनसब नहीं लूँगा, मैं खिल्लत नहीं लूँगा और मैं उनके सामने नहीं जाऊँगा। ये करेज कहाँ से आता है? ये हिम्मत कहाँ से आती बोलने की? ऐसा नहीं कि शिवाजी महाराज पागल थे, बहुत इगोइस्टिक थे, ये बात नहीं है। उनका जो वैल्यू सिस्टम था, उनका जो चरित्र था, उनका जो कैरेक्टर था, वो अलाउ नहीं कर रहा था कि ऐसे पापी जुल्मी जो अपने बाप की भी इज्जत नहीं करता, जो अपने भाइयों को मरवाता है, जो अपने छोटे ब-, बेटों को मरवा दिया, बहन को जेल में डाल दिया, उसके सामने मैं मुजरा करूँ? झुकूँगा तो भगवान के सामने, झुकूँगा तो राम के सामने, झुकूँगा तो कृष्ण के सामने, झुकूँगा तो मेरी माँ के सामने, झुकूँगा तो संतों के सामने झुकूँगा, ऐसे अधार्मिक लोगों के सामने मैं नहीं झुकूँगा। ये जो वैल्यू सिस्टम था ना, वो बाहर आ गया। Shivaji Maharaj the best politician, best diplomat. कोई भी नॉर्मल आदमी ऐसा नहीं बिहेव करेगा। इतना बड़ा डेंजर कौन लेगा, इतना बड़ा रिस्क कौन लेगा? लेकिन he could not able to control. और उन्होंने इस प्रकार से, ये एक ही गलती उन्होंने अपने लाइफ में सबसे बड़ी गलती की थी। क्यों? Because of his value system. उनका जो चरित्र था वो अलाउ नहीं कर रहा था कि मैं जसवंत सिंह राठौड़ के पीछे गुलाम बन के खड़ा रहूँ, ये बादशाह का, ये पापी आदमी का। और जब दरबार का, अभी आप सोचो बादशाह की बर्थडे के दिन ही बिन पानी से हजामत कर दी यहाँ पे। और बादशाह आ-, जैसे प्रभु जी बता रहे थे, शिक्षा प्रभु, 8000 मनसबदार थे मुगल बादशाह के, 8000 मनसबदार मतलब 8000 सरदार थे। उसमें से एक मिर्जा राजा जयसिंह थे, उसमें से एक शिवाजी बन के आए थे। और उसके फिफ्टियथ बर्थडे के दिन उसकी मनसब को लात मार के, उसको पीठ दिखा के, उसको गाली गलौज करके Chhatrapati Shivaji Maharaj जो थे वो चले गए थे। अभी ये न्यूज ऐसी स्प्रेड हुई, जो भी अंदर लोग थे उसमें जो बादशाह के बहुत क्लोज थे, एक थी उनकी सिस्टर जहानारा बेगम, दूसरा व्यक्ति था जाफर खान दीवान मतलब वजीर, और तीसरा व्यक्ति जो है जसवंत सिंह राठौड़। वो तीनों गए और बादशाह को बोले, Shivaji has behave with rudeness and contumacy and you your majesty is ignoring it. उसने इतना बड़ा एटिकेट ब्रेक किया, इतना अपमान किया दरबार का, बादशाह सलामत का, और बादशाह उसको इग्नोर कर रहे हैं, कैसे संभव है ये? अब ये तीन लोग क्यों गुस्सा हुए, उन्होंने क्यों जाके कान भरे? क्योंकि जहानारा बेगम जो थी उसके सूरत लूटी थी, तो पहले से खुन्नस था कि शिवाजी को छोड़ूँगी नहीं, उसमें से अगर ये कांड कर दिया तो फिर उसको तो चांस ही चाहिए था। दूसरा था जाफर खान। ये जाफर खान ने क्यों ऐसा कहा? क्योंकि जाफर खान की जो बीबी थी वो शाइस्ते खान की बेटी थी, बाप की उंगलियाँ कटवा दी ना, तो बीबी को, बीबी ने पहले कान भरे कि शिवाजी आ रहा छोड़ो मत, शिवाजी आ रहा छोड़ो मत। तो ये जाफर खान अपने बीबी से नाच मेरी, नाच मेरे बुलबुल, जो भी आप बोलोगे उसको। तो ये भी कान भरने लगा। और तीसरा जसवंत सिंह राठौड़ का अपमान हुआ था कि इसके पीछे क्यों खड़ा किया, वो भी गुस्सा। और उन तीनों ने जाके बादशाह के ऐसे कान भरे, ऐसे कान भरे, और तुरंत ये हुआ ट्वेल्थ ऑफ मई के दिन ये इंसिडेंट हुआ। तेरह मई को शिवाजी महाराज को ordered Siddi Faulad Khan take him to the Radandas Khan mansion. Shivaji को शिफ्ट करो। अभी बहुत लोग, अ, यहाँ पे, अ, मुझे बोलते हैं कि आप Chhatrapati Shivaji Maharaj क्यों नहीं बोलते, लेकिन जब उनका कथा कहना है तो जब औरंगजेब कैसे बिहेव कर रहा है उसके जो-, उसके, उसके मोड में आके बोलना पड़ता है, जाफर खान कैसे बिहेव कर रहा है उसके मोड में आके बोलना पड़ता है, तो उसका इंपैक्ट होता है। तो सिद्दी फौलाद को बोल दिया कि ये राड़नदास खान है, उसके मेंशन में इसको शिफ्ट करो। मतलब राड़नदास खान जो था वो पक्का कसाई था, वो जिसको भी मरवाना था उसके अंडर दिया जाता था। जैसे हमारे इधर डिपार्टमेंट होता है ना प्रसाद सर्विंग, उसकी एक टीम होती है। हमारी टीम होती है जहाँ पे डीटी वर्शिप की, जो भी आपको डीटीज को देना है उनको दो, अगर कैश देनी है तो अकाउंट में दो। किसी का अगर गला काटना है तो किसके पास भेजो, ये राड़नदास खान के पास भेजो। जैसे ये ऑर्डर मिला, ये तीनों लोग जो थे बहुत खुश थे। लेकिन राम सिंह जो था वो पक्का राजपूत था। उसके पिताजी ने कहा था मिर्जा राजा जयसिंह ने कि मैं प्रॉमिस दे रहा हूं शिवाजी महाराज को कि उनका बाल भी जय, अ, आगरा में बाका नहीं होगा, ही शुड बी सेफ। तो मैंने ये वचन दिया है, तो तुम कुछ भी करो लेकिन शिवाजी महाराज को कुछ भी नहीं होना चाहिए, तुम्हारी जिम्मेदारी। तो राजपूत का होता है ना, जान जाए पर वचन ना जाए। तो जब ये राम सिंह को पता चला तो राम सिंह घबरा गया। राम सिंह बोला मेरे पिता ने मुझे पत्र भेज के उसकी जिम्मेदारी दी है और दी है, मैं राजपूत हूं, मैं मेरी जबान नहीं तोड़ सकता। तो वो सीधा औरंगजेब का जो खास था मोहम्मद आमीन खान बख्शी, मतलब, अ, पे मास्टर अकाउंटेंट था, उसके पास गया, बोला आप जाके बादशाह को कहो कि अगर शिवाजी को आपको मारना ही है तो सबसे पहले मैं राम सिंह, मेरा गला काट के मुझे मार दो, मेरे बेटे को बुलाओ उसका भी गला काट दो, उसके बाद में जो भी करना है शिवाजी महाराज से करो। तो जब ये गया मोहम्मद आमीन खान जाके बोला तो औरंगजेब थोड़ा डर गया कि अगर यहाँ पे अगर ऐसा कुछ कांड हो गया तो सारे राजपूत गुस्सा हो जाएंगे, मिर्जा राजा जयसिंह बहुत बड़े सरदार थे, उनकी बड़ी सेना थी, तो बहुत तबाही हो जाएगी यहाँ पे। तो उसने कहा कि राम सिंह को कहो कि तुम गारंटी लो, गारंटर बनो, लिख के दे दो कि शिवाजी यहां से भाग के नहीं जाएगा, कुछ भी उधम नहीं करेगा, तू रिस्पॉन्सिबिलिटी ले। राम सिंह ने तुरंत सिग्नेचर करके रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दी। और फिर औरंगजेब ने कहा, फिर भी गुस्सा शांत नहीं हुआ था, अभी ऐसे नहीं मार सकता, तो उसने राम सिंह को कहा कि शिवाजी को तुम काबुल लेके जाओ और वहां के मुहिम में युद्ध के लिए भेज दो, मतलब वहां पे पीछे से मरवा दो उसको। तो ये जब बात निकली कि काबुल में भेजना है एक अच्छा दिन देख के राम सिंह के साथ, तो शिवाजी महाराज समझ गए कि काबुल भेजना है मतलब काबुली चने नहीं खिलाना है मुझे।
तो शिवाजी महाराज जो थे, ददामि बुद्धि योगम तम ये नम, इतना बड़ा पंगा लिया था उन्होंने, लेकिन देखो वो भगवान किस प्रकार से बुद्धि देते। क्यों? क्योंकि उनकी सेवा के लिए झगड़ा कर रहे थे, उनके, उनकी धर्म स्थापना के लिए संघर्ष कर रहे थे। तो Chhatrapati Shivaji Maharaj succeeded in doing by bribing Jafar Khan and some other noble man. And on eighteenth में तुरंत तीन दिन के बाद, पांच दिन के बाद, बारह को इश्यू हुआ, तेरह को मारने का धमकी आया, चौदह को उनको काबुल भेजने का आया, अठारह मई को he went to Jafar Khan house and asked him to intercede with the emperor on his behalf. वो जाफर खान के पास गए, जो वजीर था, प्राइम मिनिस्टर था औरंगजेब का, उसको बहुत पेट भर के घूस खिलाई, जो भी गिफ्ट चाहिए सब गिफ्ट दिए उसको, और कहा कि कुछ भी करो और बादशाह सलामत को कहो कि मुझे काबुल मत भेजो। और जाफर खान गया, है वो नौकर किसका? बादशाह का, लेकिन गया on behalf of Chhatrapati Shivaji Maharaj. बोले कि अरे गलती तो होती है महाराज, बादशाह क्षमा कर दो, गलती नहीं। और उतना उन पट्टी पढ़ाया था शिवाजी महाराज ने कि मो-, औरंगजेब ने वो जो ऑर्डर था उसको कैंसिल करा, ठीक काबुल नहीं भेजना है। बारह मई से एपिसोड शुरू हुआ। Chhatrapati Shivaji Maharaj तो एट सेवनटीन अगस्त को भागे, मतलब ninety three days, every day it was the question of life and death. क्योंकि बादशाह जो होते हैं ना, हमारे मराठी में कहावत है, उसका नाम है लहरी मोहम्मद। सुना आपने लहरी मोहम्मद? उसका मतलब क्या होता है कि ये जो मोमेडियन होते हैं ना, बहुत लहरी होते हैं, और उसमें से जो राजा होते हैं उनका दिमाग कब घूमेगा, कब क्या डिसीजन देंगे, कब क्या करेंगे, उसका गारंटी कोई भी नहीं ले सकता। इसलिए चाणक्य पंडित कहते हैं विश्वासु नैव कर्तव्यम स्त्रीषु राजकुलेषु वा, कि जो भी राजकुल के लोग हैं या जो राजा लोग हैं, पॉलिटिशियंस हैं, उनके ऊपर कभी भरोसा नहीं कर सकते, कभी कुछ भी कर सकते। महाराष्ट्र में हो ना ऐसे, कुछ भी हो सकता है। अच्छे के लिए तो अच्छी बात है, लेकिन बुरे के लिए करो तो क्या जिम्मेदारी लेगा। तो बादशाह ने जो था अठारह मई को वो ऑर्डर कैंसिल करवा दिया। लेकिन उसके बाद तुरंत उन्नीस मई के आसपास तुरंत सिक्योरिटी गार्ड्स, मतलब अच्छे अच्छे जो, अ, सेना थी वो लगा दी, शिवाजी को वो नजर रखना, कुछ गड़बड़ ना करे वो, तुरंत चौकी पहारे लगा दिए। मराठी के लेटर में आता है चौकिया पहारे, ये लगाए नाइनटीन्थ ऑफ मे, एक हफ्ते के अंदर ये हो रहा है आगे। मैं इतना डिटेल में क्यों जा रहा हूं, ये बताने के लिए कि किस प्रकार से जो होपलेस सिचुएशन थी, the death of Chhatrapati Shivaji Maharaj was certain in Agra. Aurangzeb के कैद से उसका बाप जो पहला बादशाह था वो भी छूट नहीं पाया था, उसके भाई नहीं छूट पाए, कोई नहीं छूट पाया था। So his death was certain, but somehow or other by the grace of God, by the grace of Krishna, ददामि बुद्धि योगम तम ये नमाम उपयांति ते। बराबर वो। और सबसे बड़ी बात क्या थी, एक भी आदमी इसमें मरा नहीं है उनका। करीब करीब छह सौ, साढ़े छह सौ लोग गए थे ये पूरे एपिसोड में आगरा में, सब के सब जिंदा है, हाथी घोड़े उनके साथ सब जिंदा है।
इससे बड़ा एस्केप जो है ना पूरे वर्ल्ड हिस्ट्री में शायद से कहीं मिलेगा। अबाउट ट्वेंटी फिफ्थ मई, पच्चीस मई को Chhatrapati Shivaji Maharaj ने और एक बादशाह के सामने, देखो अभी ये जो था ना ये गेम चल रहा था, भगवान को बुद्धि दे रहे थे औरंगजेब के साथ कैसे डील करना है तुम्हें। तो उन्होंने पिटिशन लिखा कि अगर मैं, मैं आपको हे बादशाह बीस लाख रुपए दे देता हूं और, अ, मेरे किले भी ले लो, लेकिन मुझे यहां से फिर से दक्षिण में जाने की परमिशन दे दो, मैं घर पे चला जाऊंगा। ये पिटिशन भेजा उन्होंने। तो औरंगजेब हंसा, बोला मुझे पागल समझा है, मुझे मामा समझा है। तो उसने क्या रिप्लाई किया शिवाजी महाराज को, जिन्होंने भी लेके आए थे, he has gone off his head. वो शिवाजी को दिमाग नहीं है, how can he be given leave to depart, मैं जाने की परमिशन कैसे दे सकता हूं। Warn him that he must not visit anybody, not even go to the Ram Singh's camp. पच्चीस मई से उनको उनका जो मूलचंद का हवेली था, मुलुक चंद का सराय, उस धर्मशाला के बाहर भी जाने के लिए मना कर दिया कि तुम राम सिंह को भी नहीं मिल सकते। और गार्ड्स तो पहले लगा दिए थे। अब सोचो अगर हमारे जैसा साधारण आदमी होता तो क्या होता था, पहले तो हार्ट अटैक आता था, फिर ट्रीटमेंट लेना पड़ता था, दुगा-, दवा खा के ब्लड को थोड़ा थिन करना पड़ता था। क्या करते थे हम, हेल्पलेस हो जाते थे। बच्चे नौ साल का लड़का खुद का एकलौता लड़का लेके आए वहां, तब तक दूसरे लड़के का जन्म नहीं हुआ था रा-, राजा राम का। Soon afterwards, probably on fifth June, it was reported to the Aurangzeb. उसके बाद एक अफवाह फैली कि ये शिवाजी के आदमी और राम सिंह के आदमी आगरा में बहुत घूम रहे। ये झूठी अफवाह थी, लेकिन औरंगजेब इतना गुस्सा हो गया, उसने तुरंत order Siddi Fulad and men of artillery. तो सिद्दी फुलाद खान जो था वो कमिश्नर ऑफ आगरा था, और जो आर्टिलरी थे, आर्टिलरी की सेना थी, उनको कहा go seize and kill Shivaji immediately. तुरंत ऑर्डर दिया औरंगजेब ने, जाके शिवाजी को खत्म कर दो। But it would seem that by the time Shivaji has won over not only Zafar Khan and Muhammad Amin Khan, but Emperor's elder sister Jahanara as well. इस एक महीने के पीरियड में, ब-, बीस दिन के पीरियड में Chhatrapati Shivaji Maharaj ने जो औरंगजेब की सबसे बड़ी बहन थी, जो सबसे विश्वासु बहन थी जहानारा बेगम, जिसकी सूरत लूटी थी, उसको भी अपने पाले में कर लिया था। अब सोचो इसके लिए कितना दिमाग लगता है। आपको यह पता होना चाहिए कि औरंगजेब के लोग कौन-कौन है, उसके कौन कितना क्लोज है, किसकी वो सबसे ज्यादा सुनता है, किसकी बात नहीं सुनता है, और किसको क्या पसंद है जिससे वो खुश हो जाएगा। ये पूरा बायोडाटा, मतलब दुनिया में बहुत बड़ी-बड़ी इंटेलिजेंस एजेंसीज है, जैसे इंडिया की रॉ है, उसके बाद में पाकिस्तान की आईएसआई है, और, अ, सीआईए जो अमेरिका की है, अ, इजराइल की मोसाद है। तो ये बहुत इंटेलेक्चुअल लोग होते हैं जो बहुत बड़ा-बड़ा प्लानिंग करते हैं, बहुत ज्यादा खबर रखते हैं। इन सब के बाप कौन है? Chhatrapati Shivaji Maharaj. मतलब जितना औरंगजेब को पता नहीं था खुद के बारे में, उतना Chhatrapati Shivaji Maharaj को पता था औरंगजेब के बारे में।
और यही औरंगजेब की सबसे बड़ी गलती थी। पता नहीं उन्होंने क्या सेटिंग लगाई होगी। हर एक इंटेलिजेंस जो था Chhatrapati Shivaji Maharaj जो था, उनको पता था अभी जब मैं मरूंगा तो एक ही व्यक्ति मुझे बचा सकती है, वो है औरंगजेब की सबसे बड़ी बहन जहानारा बेगम। और उन्होंने इस 20-25 दिन में बाकी लोगों को तो खुश कर ही दिया था, उनको भी अपने साइड में कर दिया। पता नहीं क्या किया उनके ऊपर जादू। वो जाके औरंगजेब के बोले कि अरे शिवाजी को तुम मार नहीं सकते, क्यों? अरे मिर्जा राजा तुम्हारे बहुत अच्छे सरदार है, अगर उन्होंने जबान दिया, अगर तुम मार दोगे इसको तो वो नाराज हो जाएंगे, तुम्हारी इज्जत जाएगी, यार तुम्हारे ऑफिसर की कोई बात मानता नहीं है, सब प्रॉब्लम हो जाए। उसने कन्विंस किया डोंट किल शिवाजी, और औरंगजेब ने उसको एक्सेप्ट कर दिया, ठीक है नहीं मारूंगा। Every day it was question of life and death. Since fifth June Ram Singh's men began keeping watch. तो राम सिंह डर गया कि मेरे पिता ने प्रॉमिस किया कुछ नहीं होगा, तो इसके लिए बाहर सारे औरंगजेब के पहरेदार, पूरे धर्मशाला के बाहर पूरी सेना लगी, आर्टिलरी लगी हुई है, लेकिन जो रूम था, बेडरूम था शिवाजी महाराज का, उस रूम के बाहर राम सिंह ने अपने लोग लगा दिए। वो डर गया कि यार ये बादशाह के लोग आके मरवा देंगे, मैं मर जाऊंगा, मेरे पिता को क्या बोलूंगा, उसके लिए उसने अपनी भी सेना लगा दी अंदर। मतलब अभी डबल पहरा हो गया। पहले तो बादशाह का था ही पूरा पहरा, अभी राम सिंह ने अपने खुद के लोग लगा दिए। 8 June Shivaji Maharaj decided to send most of his men away, so they went to Ram Singh and told him that they were leaving. 8 जून को Chhatrapati Shivaji Maharaj के साथ जो भी 600 लोग थे, उन्होंने कहा आप सब चले जाओ, अभी मैं यहीं पे जीऊंगा, यहीं पे मरूंगा, बादशाह जो करेंगे वो करेंगे, आप सब चले जाओ। ये बहुत बड़ा प्लान था ये। ये सब लोग गए बादशाह के पास, बोले अभी हमें घर पे जाना है, कब तक ये हमारे राजा रहेंगे पता नहीं, हमारे बीबी बच्चे घर पे हमारा वेट कर रहे हैं, व्हाट्सएप आ रहे, कॉल आ रहे, कब आ रहे, कब आ रहे, आप छोड़ो हमें। तो औरंगजेब और खुश हो गया। औरंगजेब बोला वाह, जितना अकेला रहेगा उतना शांति से खत्म करूंगा इसको। तो औरंगजेब ने बोला छोड़ दो सबको, पासपोर्ट दे दो। पहले दस्तक लगते थे, सिग्नेचर लगता था, सील लगता था किसी को ट्रैवल करने के लिए इंटरस्टेट में, सबको दे दिए और सब लोग फुर। और अभी सिर्फ Chhatrapati Shivaji Maharaj और 10-12 लोग रह गए। अब कैन यू इमेजिन कि किस प्रकार से इतना सिस्टमेटिक प्लानिंग चल रहा है। औरंगजेब को इतना बड़ा बादशाह, इतना बड़ा सिस्टम उसका, इतना पावरफुल बादशाह वो, उसको कुछ भनक नहीं लग रही कि ये क्या चल रहा है माजरा। About the middle of June 66, Shivaji petitioned to emperor seeking permission to become fakir. एक नया डाव शिवाजी महाराज ने खेला। 15 जून के आसपास उन्होंने एक पिटीशन डाला औरंगजेब को कि मुझे फकीर बनना है, बस मैं संन्यास लेने वाला हूं, ना मुझे राजा बनना है, ना मुझे राज्य चाहिए, ना मुझे कुछ नहीं चाहिए, मैं बनारस काशी में जाके बम बम बोले करूंगा।
औरंगजेब ने जब सुना उसको तो औरंगजेब बहुत, जिसको कहते हैं ना, छदमी हास्य करते हुए बोला, very well, let him turn to fakir and stay in the fort of Prayag. Allahabad का जो किला है उसमें जाके फकीर बनो, कैदी बन के। बहादुर खान जो है वहां का सूबेदार है, वो भी एक नंबर का कसाई है, वो भी बराबर ठीक करेगा। फकीर बनना है ना, काशी में मत जाओ, प्रयाग जाओ, त्रिवेणी संगम है, लेकिन वहां पे मेरा आदमी है बहादुर, बहादुर खान, और मेरा किला है वहां पे, उसमें कैदी बन के फकीर बनो। तो रिजेक्ट कर दिया। Twelfth June it says your order to take precautions not let. हाँ, अभी ये जब सब चल रहा था तो ऑलरेडी औरंगजेब को डाउट आ रहा था कि ये आदमी कुछ भी कर सकता है, इसके लिए सब जगह पे मैसेज सर्कुलेट हो गए थे पूरे राज दरबार में, सारे डिस्ट्रिक्ट्स में, कि अगर कहीं से भी Chhatrapati Shivaji Maharaj भागते तो तुरंत उनको अरेस्ट करो, किसी को भी आगे मत जाने दो उनको, और उनके ऊपर वॉच रखो। मतलब वो जाने से पहले एक महीना पहले ये न्यूज ऑलरेडी सर्कुलेट कर दी गई थी कि don't allow him to move anywhere. Strict warnings are sent to all the villages in Maujabad Pargana immediately. एक लेटर मिला था उस मौज-, उसमें ये लिखा हुआ था एक महीना पहले। उसके बाद Chhatrapati Shivaji Maharaj wrote to Amin Khan and Akil Khan and through them petition to emperor, I am giving up all my forts to emperor, let emperor give me leave to depart for my country. My officers they there do not pay heed to my letters. I shall go there, fight with them, take forts from them and hand them over to the emperor. तो शिवाजी महाराज को पक्का पता था कि औरंगजेब अभी तक मुझे जिंदा क्यों रखा है, क्योंकि ये बाकी के लोग बोल रहे हैं इसके लिए नहीं, मेरा जो बचे हुए बारह किले जो है ना उसको बिना युद्ध के चाहिए। वो अगर वो किले उसको मिल जाए तो तुरंत उसी दिन मेरा गला काट देगा। इसके लिए फिर से उन्होंने गाजर दिखाया कि अगर आप मुझे फिर से वापस भेजेंगे तो मेरे लोग सुनते नहीं मेरी बात अभी, लेकिन मैं उनसे साथ युद्ध करूंगा और सारे किले जीत को आपके दे दूंगा। उसके ऊपर औरंगजेब ने रिप्लाई लिखा, if they will cede forts on his going there, will not they give them by his letter? कि अगर वहां पे जाके अगर किले मिलेंगे तो तुम्हारे लेटर से नहीं मिले, लेटर लिखो, बोलो सारे किले दे दो, फिर बाद में बात करेंगे। तो उसे कहते हैं battle of wits, battle of wisdom कहते हैं उसको। कि औरंगजेब चाहता था कि कम से कम पैसे में, कम से कम खर्चे में सारा प्रॉपर्टी शिवाजी महाराज के किले ले लूं, उसको खत्म कर दूं। और शिवाजी महाराज को पक्का, पक्का पता था कि औरंगजेब जो इतना कंजूस है, उसको मेरे सारे किले चाहिए, जैसे किले मिलेंगे मुझे खत्म कर देंगे। और ये उनका बैटल ऑफ विट्स चल रहा था। Since about 13th August 66, the watch over Shivaji was made stricter and Emperor issued an order for him to be moved to the mansion of Raja Vitthal Das. तेरह अगस्त के दिन से उनकी जो सिक्योरिटी थी और टाइट कर दी गई, उनके गार्ड्स टाइट कर दिए गए। मतलब ये किस प्रकार से है, इसको अगर हम समझ जाए, जो कसाब है, कसाब, अजमल कसाब आया था ना, तो कैसे बॉम्बे में आर्थर रोड जेल में उसके लिए पूरा टाइट सिक्योरिटी था। औरंगजेब ने ऐसा खास खेल कहते, जैसे हमारे स्पेशल कमांडोज होते हैं वैसे ये बादशाह जो होते थे उनके जो पर्सनल सिक्योरिटी गार्ड होते थे उनको खास खेल कहते थे। उनकी एक हजार की फौज लगा दी थी उसने पूरे मुलुकचंद हवेली के आजू बाजू में कि इसको मैं भागने नहीं दूंगा, इसको मैं छोड़ूंगा नहीं। और अभी तेरह अगस्त को नोटिस आई थी कि जो विट्ठल दास की हवेली है उस विट्ठल दास के हवेली में शिवाजी महाराज को शिफ्ट करना है, मतलब वहां पे उनको खत्म करना है। ये डिसीजन हो गया था अभी। और इतने हद तक कि राम सिंह ने भी हाथ ऊपर कर दिए। और जब शिवाजी महाराज ने मिलने की इच्छा की तो राम सिंह बोले, बादशाह ने ऑर्डर दिया कि शिवाजी किसी से भी नहीं मिलेगा, कोई नहीं मिलेगा, उसको मूव करना है विट्ठल दास की हवेली में, समाधि वहीं पे बनेगी। इसके ऊपर अभी स्टैम्प लग गया था। और जब ये हो रहा था, Ram Singh order, tell emperor's men not to let Shivaji come even to my camp, tell them the emperor has forbidden him even to go to the Kunwar's camp. कि राम सिंह ने भी ऑर्डर दे दिया सारे उसके अंदर की सेना बाहर की सेना को, मुझे भी मिलने के लिए आना नहीं, बैन। अभी उनका डेथ फिक्स है, जो भी होगा विट्ठल दास की हवेली में होगा। और इस प्रेडिकमेंट में Chhatrapati Shivaji Maharaj थे। और ये हुआ था तेरह अगस्त को सोलह सौ छियासठ को, और अठारह अगस्त के मॉर्निंग पे emperor received the staggering news that Shivaji has escaped. अठारह अगस्त को ये न्यूज बादशाह को सुबह सुबह गुड न्यूज देते हैं ना, अठारह अगस्त की न्यूज आया कि शिवाजी का पता नहीं चल रहा है कहां पे चला गया ये। स्टैगरिंग न्यूज, सारे लोग शॉक में चले गए कि कैसे हुआ ये। हजार की फौज बाहर, अंदर की फौज अलग, कैपिटल सिटी ऑफ मुगल्स, इतनी बड़ी सेना, इतना बड़ा सिस्टम, इतना बड़ा एडमिनिस्ट्रेशन, इतनी बड़ी पुलिस, इतने बड़े खासखेल एसपीजी कमांडोज, इतना बड़ा इंटेलिजेंस, और ये गायब कैसे हो गया, छू मंतर कैसे हो गया। तो जैसे हमने वो स्टोरी सुनी है कि शिवाजी महाराज ने जैसे ही अगस्त महीना शुरू हुआ तो वो बीमार पड़ गए, बीमार पड़ गए वो। और उन्होंने बादशाह को लिखा कि हमारी जन्माष्टमी आ रही है और जन्म से हमारे घर में प्रथा आ रही है कि जन्माष्टमी के वक्त हम क्या करते हैं, फकीरों को और साधु संतों को दान धर्म करते हैं, और इतनी तबीयत खराब चल रही तो हमें ज़्यादा करना चाहिए, इसके लिए <coughs> हमें दान देने की परमिशन अगर आप देंगे तो करेंगे, अगर आप नहीं चाहते तो नहीं करेंगे। तो औरंगजेब सोचा कि यार दान देने में क्या प्रॉब्लम है, फकीरों को संतों को दान देगा, मरने से पहले कोई अच्छा काम हो जाए, तो उसने परमिशन दे दी। और जैसे परमिशन मिली, बादशाह की परमिशन मिली, उस दिन से कृष्ण के नाम से, क्योंकि भगवान का जन्म जो जन्म जन्माष्टमी जो थी वो ट्वेंटी फोर्थ अगस्त को थी, तो रोज दिन भर बड़े बड़े बक्से भर के, पिटारे भर के फ्रूट्स और आगरा का मेवा, बहुत फेमस है आगरा की जो मिठाई है बहुत फेमस थी, वो रोज जाने लगी। सारे फकीर जितने भी मदारसेस थे, जितने भी मॉस्क थे, मस्जिदें थी, जितने भी साधु संतों के मंदिर थे, सबको रोज खैरात की तरह मिठाई और फ्रूट्स जाने लगे, मेवा जाने लगा और ड्राई फ्रूट जाने लगे बड़ी मात्रा में, बड़ी बड़ी टोकरी भर के, उसको पेटारे कहते हैं, जो दो लोग उठा के चलते हैं उसको, और बड़ा बीच में बक्सा होता है, सौ दो सौ किलो का सामान बैठे इतना। और इतने हद तक कि मथुरा तक जाने लगे, रोज जाने लगे। तो जितने भी सिक्योरिटी गार्ड थे चेक करते थे, रोज चेक करते थे क्या क्या है उसमें। एक दिन चेक किए, दो दिन चेक किए, तीन चेक किए, आठ दिन चेक किए, अभी रोज रोज क्या सब चेक करना है। और बाद में शिवाजी महाराज ने क्या किया कि जो मेवा और मिठाई सब जाती थी फकीरों के लिए, संतों के लिए, अभी अभी जो बड़े बड़े मनसबदार थे, अमीन खान, उसके बाद में जफर खान, असद खान, जहानारा बेगम, ये सबको भी भेजने लगे गिफ्ट के रूप में। अरे मेरी तबीयत बहुत खराब है, दुआ करो दुआ करो, सबको जाने लगा। तो सारे गार्ड्स को पता चला कि आज मिठाई कहां पे जाने वाली, कल मिठाई कहां पे जाने वाली, सब बड़े बड़े नामों पे जाने लगे। और सत्रह अगस्त को जुम्मे, फ्राइडे था, ऑफिस हाफ डे होता था, बाद में नमाज के लिए सबको छुट्टी मिलती थी। सत्रह तारीख को भर भर के पेटारे निकले। अभी रोज पेटारे निकलते थे, कौन रोज चेक करेगा, इतने पचास सौ जो भी पेटारे रहेंगे कौन रोज पूरा चेक करेगा। तो सब लोग, और वो पेटारों में से जो मिठाई जो थी वो सारे सैनिकों को भी बांटी जाती थी, दुआ करो राजा साहब ठीक हो जाए, दुआ करो राजा साहब ठीक हो जाए। सब लोग रोज मेवा मिठाई खाते थे। तो अभी सबका मुंह तो मीठा हो गया था, तो रोज तो चेक करेंगे नहीं। सत्रह तारीख को शाम को चार बजे जब हाफ डे के बाद सब लोग नमाज पढ़ने के लिए गए थे, सब लोग शांत थे, हजार लोग भी अपने मिठाई खा के सुस्त पड़े हुए थे। शिवाजी महाराज और नौ साल के संभाजी पेटारे में बैठ के फुर हो गए और किसी को कानो कान खबर नहीं। और शिवाजी महाराज के जगह पे हीरोजी फर्जंद जो थे वो सोए वहां पे। उनके एक स्टेप ब्रदर थे, उनके बड़े सरदार थे, वो शिवाजी महाराज जैसे दिखते थे, उनको कपड़े पहन लिए और शिवाजी महाराज का जो ब्रेसलेट था वो हाथ में पहन के ऐसा बाहर निकाल के सो गए वो उस दिन रात को। आप सोचो वहां पे सोना, उनके जगह पे सोना, मतलब मरने के समान था वो। तो रात के गार्ड आके चेक किए, सोए मिडनाइट, और हर दो दो घंटे में गार्ड आके चेक करते थे, अरे सोए, सबने बोला सर दर्द कर रहा है दवा खा के सोए, सब बोले सर दर्द खा के दवा खा के सोए। सुबह साढ़े सात बजे ये हीरोजी उठे, वहां पे तकिया लगा के फिर से अपना सारा वो बेडिंग लगा दिया और बोला कि महाराज को डिस्टर्ब मत करो, उनका सर दर्द कर रहा है, मैं दवाई लेने के लिए जा रहा हूं। वो भी गायब वहां से। और जब एक दो घंटा कोई आना जाना ही नहीं हुआ तो डाउट आ गया सारे गार्ड्स को, सब जाके देखा और निकाल के देखा तो वहां पे पूरा तकिया लगाए हुए थे और शिवाजी भी नहीं, संभाजी भी नहीं और कोई एक आदमी नहीं, सब लोग छू। Chhatrapati Shivaji Maharaj भागे एक दिन पहले शाम को चार बजे, बादशाह को पता चला सुबह आठ बजे।
उसको बोलते हैं गेम प्लान। और तब तो उनको जो करना था उन्होंने कर दिया था। उन्होंने संभाजी महाराज जो थे उनको मथुरा में रख दिया, क्योंकि बच्चे के साथ जाना है इम्पॉसिबल है, इतनी बड़ी स्ट्रिक्ट सिक्योरिटी रहेगी, हजार किलोमीटर शत्रु टेरिटरी से जाना है, थाउजेंड किलोमीटर्स, रास्ते पता नहीं है, लोग पता नहीं है, पहचान वाला कोई नहीं है। और वहां से जो निकले, ऐसे बताया जाता है आगरा से जो निकले वो पच्चीस दिन के अंदर वो रायगढ़ पहुंच गए थे, ट्वेंटी फाइव डेज। और पच्चीस दिन के बाद जब वो रायगढ़ पहुंचे तो सारा स्वराज्य था, जिजाबाई जो सोच रहे थे कि मेरा बेटा कभी जिंदा नहीं आएगा, सारा जो स्वराज्य के सरदार थे, मावड़े थे, सोच रहे थे कि हमारे राज्य कभी नहीं आएंगे। जैसे वो पहुंचे, बड़ी बड़ी तोहफाएं चले गई, बहुत सारा स्वीट बांटा गया सबको। और औरंगजेब बोला, वो सीरियल में ये डायलॉग आता है, सारे आगरा का मुंह मोटे कर, मीठा करके गया, सिर्फ मेरा मुंह कड़वा करके चला गया है। ये सबसे बड़ा हिस्ट्री में एस्केप रहा है। उसके घर में जाके उसको गाली गलौज करके, उसको अपनी पीठ दिखा के, अपनी ऐड दिखा के, उसके, उसको मामा बना के शिवाजी महाराज आ गए। ये औरंगजेब का सबसे बड़ा फेलियर था ये, उसके पूरे इंटेलिजेंस का, उसके एडमिन का, उसकी सेना के अलर्टनेस का। मतलब अगर आप उसका नोटबुक पेन लेके बैठोगे ना तो <coughs> शॉक हो जाओगे। और औरंगजेब पूरे जीवन भर रोता रहा कि मैंने ये एक गलती हो गई मेरे से, उसके वजह से मेरा पूरा मुगल सल्तनत बर्बाद हो गया, मैं बर्बाद हो गया और हिंदवी स्वराज्य की स्थापना हुई। बोलो Chhatrapati Shivaji Maharaj की। सत्रह तारीख को शिवाजी महाराज भागे, अठारह तारीख को अगस्त को मॉर्निंग में न्यूज मिली। बीस अगस्त को शिवाजी महाराज के दो प्रधानमंत्री थे, त्रिंबक पंत और रघुनाथ पंत कोरडे, और, और तीन लोग उनके असिस्टेंट, ये केवल पांच लोग पकड़े गए। उनको बहुत टॉर्चर किया गया, लेकिन शिवाजी महाराज ने ऐसे कुछ प्लान्स किए, उन्होंने ऐसे कुछ मूव्स किए कि औरंगजेब ने इनको भी छोड़ दिया कि भाई तुम जाओ, मतलब गए ना, अभी गई है, अभी कितनी बचेगी, इनको पकड़ के क्या होने वाला है। तो जितने लोग गए थे सबको सही सलामत जिंदा शिवाजी महाराज लेके आए। इसको कहते हैं लीडरशिप। एक का भी बाल बाका नहीं हुआ, सिर्फ थोड़ा जो टॉर्चर हुआ, ये चार पांच लोग पीछे रह गए थे, उनको हुआ। बाद में उनको भी बाइज्जत बरी करके औरंगजेब ने छोड़ दिया, रिवॉर्ड देके छोड़ दिया कि जाओ जाओ आप लोग भी जाओ। उसी प्रकार से हम सब अगर हमारे जीवन का ध्येय होगा ददामि बुद्धि योगम, तो अगर भगवान हमें बुद्धि दे, सही क्या है गलत क्या है, किस प्रकार से बिहेव करना है, किस प्रकार से सोचना है, तो अगर हम भजताम प्रीतिपूर्वकम, अगर हम भगवान के आदेशों का पालन, उनकी सेवा प्रामाणिक रूप से करेंगे, हमारी जिम्मेदारी, हमारा स्वधर्म जो है उसका पालन अगर हम शुद्धता से करेंगे, प्रामाणिक रूप से करेंगे, तो कृष्ण रक्षा करते हैं। और भगवान ने यही किया, जन्माष्टमी के बराबर उनको रिलीज किया। जैसे वो प्रिजन तोड़ के भागे भगवान, बराबर शिवाजी महाराज भी जेल तोड़ के भागे। और अगर हम देखेंगे शिवाजी महाराज के जीवन में अफजल खान का जो वध हुआ वो चंपा षष्ठी के दिन हुआ। जो शाइस्ते खान की उंगलियां तोड़ी वो रामनवमी का पीरियड था। और जो खुद आगरा के जेल से भागे वो था जन्माष्टमी, गोकुलाष्टमी। बिना कृष्ण के आशीर्वाद से, बिना भगवान कृपा से ऐसा बड़ा कार्य कोई नहीं कर सकता। जो नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है, पूरे वर्ल्ड हिस्ट्री में ऐसा एग्जाम्पल कहीं पे नहीं मिलेगा। Prison break, ultimate prison break. और Chhatrapati Shivaji Maharaj ने 66 में वो भागे, 74, 1674 में ही बिकेम द सिंहासनाधीश्वर Chhatrapati Shivaji Maharaj. केवल 8 साल में जो भी हारे थे फिर से जीत लिया उन्होंने, और उससे ज्यादा जीता और एक चक्रवर्ती सम्राट बन के उन्होंने अपना शरीर छोड़ा। क्यों? क्योंकि उनका जीवन का ध्येय जो था वो भगवान के धर्म की स्थापना करना। तो अगर हमें भी हमारे जीवन में जो भी समस्याएं आती है, हमारे अज्ञान, हमारे अंदर जो अज्ञान है, अहंकार है, षड रिपु है, ये सारे औरंगजेब हमारे अंदर भी बैठे हुए, अगर उनको पार करके अगर हमें स्वतंत्र होना है, भगवान को प्राप्त करना है, तो गीता का पालन अगर हम करेंगे तो कृष्ण हमें बुद्धि देंगे और हम आगे बढ़ेंगे। और ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये हमारे शास्त्र कहते हैं। और हमारे महाराष्ट्र के बहुत बड़े संत रामदास स्वामी, इन्होंने शिवाजी महाराज को बाद में एक पत्र लिखा और ये बहुत फेमस पत्र है, हम सब ने उसको सुना भी है, आ, पढ़ा भी होगा। तो इसमें वो शिवाजी महाराज के गुणों का वर्णन करते हैं और क्योंकि उन्होंने धर्म की सेवा के लिए अपने गुणों को लगाया, अपने आप को लगा दिया, किस प्रकार से हृदयस्थ झाला नारायणे प्रेरणा के लिए, भगवान जो उनके अंदर हृदय में नारायण रूप में बैठे हुए हैं, उन्होंने इंस्पायर किया कैसे धर्म की रक्षा करनी, कैसे धर्म का पालन करना। तो हम सब के लिए ये एक बहुत बड़ा एक इंस्पिरेशन है कि हम जो भी संघर्ष करते हैं हमारे अंदर के शत्रुओं से, बाहर के शत्रुओं से, सबसे बड़े शत्रु तो हमारे खुद के अंदर बैठे हुए हैं। तो अगर हम ये एग्जाम्पल को फॉलो करेंगे, जो गुण शिवाजी महाराज ने अपने जीवन में उतारे, अगर उसको हम समझने का प्रयास करेंगे तो हम भी अपने जीवन में भगवान की कृपा प्राप्त करेंगे और कुछ सेवा कर पाएंगे।
तो जैसे भगवान श्री कृष्ण गीता में कहते हैं, यत्र योगेश्वर कृष्ण, संजय कहते हैं, यत्र योगेश्वर कृष्ण यत्र पार्थो धनुर्धर तत्र श्री विजय भूति ध्रुवा नीति मतिर्मम। जहाँ पे भगवान श्री कृष्ण है और अर्जुन जैसे उनके प्रामाणिक भक्त है, वहाँ पे विजय है, वहाँ पे नीति है, वहाँ पे ऐश्वर्य है और वहाँ पे यश है। तो हम देखते हैं Chhatrapati Shivaji Maharaj अपने जीवन में जीरो से शुरू किए और भगवान ने दिखाया हुआ मार्ग का पालन किया और सब कुछ प्राप्त हुआ। स्वराज्य खड़ा किया उन्होंने, हिंदवी स्वराज्य, सनातन धर्म की रक्षा की। उसी प्रकार से श्रील प्रभुपाद जी, जैसे अर्जुन, शिवाजी महाराज, श्रील प्रभुपाद जी ने भगवान कृष्ण के आदेशों को, अपने गुरु के आदेशों को अपने जीवन में उतारा, उनकी सेवा का पालन किया और हम सब के लिए कृष्ण भावना का ये जो आंदोलन है, संकीर्तन आंदोलन है, केवल भारत में नहीं पूरे विश्व भर में कुछ ही समय में 11 साल में खड़ा कर दिया। तो ऐसे अर्जुन हमारे जीवन में है, इसके लिए अब आज हम भगवान का नाम ले रहे हैं। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। तो हम यही प्रार्थना करना चाहेंगे भगवान श्री कृष्ण से, श्रील प्रभुपाद जी से, कि हम भी एक प्रामाणिक सेवक बन के जो सनातन धर्म है, भागवत धर्म है, उसका पालन करें, उस धर्म का प्रचार करने का प्रयास करें और कुछ न कुछ सेवा हमसे हो। इस प्रार्थना के साथ आज हम यहाँ पे विराम देंगे। श्रील प्रभुपाद की जय, ग्रंथराज श्रीमद् भगवद गीता की जय।
श्रीमान नरसिंह कृपा प्रभु की।